सो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो के अंदर। टाइटल और थंबनेल पे आपने बिल्कुल ही सही पढ़ा दोस्तों। अगर आप एक BSNL के नए रिटेलर हो, आपने यहां पर BSNL का संचार आधार ऐप का नया नया आईडी को लिया है और आपको यहां पर BSNL का नया सिम कार्ड यहां पर चालू करना नहीं आता है, तो ये वीडियो पूरा का पूरा आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, हेल्पफुल और नॉलेजफुल भी होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको नए तरीके से बताऊंगा कि कैसे आप BSNL का नया सिम कार्ड चालू कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से 2024 के अंदर। तो वीडियो पे बने रहना। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों, आइए वीडियो को बिना वेस्ट किए शुरू करते हैं।
पर सबसे पहले आपको अपना BSNL का संचार आधार ऐप को लॉगिन करना है। लापू नंबर और लॉगिन पासवर्ड के द्वारा आप इसके अंदर लॉगिन हो जाना। लॉगिन होने के बाद आपको डिजिटल केवाईसी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो डिजिटल केवाईसी के ऊपर एक बार टैप करना। टैप करते ही आपके सामने अगला पेज ओपन होकर आएगा। इस जगह पे कस्टमर का अल्टरनेट नंबर मांगा जाएगा, तो ten digit mobile number customer का सही तरीके से डाल देना। नीचे तीनों ऑप्शन शो करेगा। अगर ये जो अल्टरनेट नंबर डाला है वो खुद ऑनर का है तो ऑनर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना, ऑनर नंबर, और अगर फैमिली का है तो फैमिली को सेलेक्ट कर लेना, फैमिली मेंबर, और यहाँ पर प्रोसीड कर देना, तो ओटीपी सक्सेसफुली सेंड हो जाएगा अल्टरनेट नंबर पे। यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन शो करेगा, तो आप यहाँ पे प्रीपेड को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको टैप ऑफ सब्सक्राइबर के ऊपर टैप करना है, यहाँ पर लोकल सेलेक्ट कर लेना। अगर आउट ऑफ स्टेशन कस्टमर है तो वो आप अपने हिसाब से देख लेना, वो सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद टैप ऑफ कैप के ऊपर टैप करना और यहाँ पर सेलेक्ट करना कैप इंटर मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट बंडल प्लान के ऊपर टैप करके नन को सेलेक्ट करना, नेक्स्ट करना। नेक्स्ट करते ही आपके सामने एक अगला पेज ओपन होकर आएगा। इस जगह पे मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, तो जो मोबाइल नंबर चालू करना चाहते हो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर डाल के वैलिडेट के ऊपर टैप करना। यहाँ पर मोबाइल नंबर, सिम नंबर आ जाएगा और सिम का पूरा डिटेल आ जाएगा आपके सामने कि कितना केबी का ये सिम कार्ड है, वो यहाँ पर आएगा। कंटिन्यू करना। यहाँ पर कंटिन्यू करते ही दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा पेज लोड लेगा और यहाँ पर नया अगला पेज ओपन होकर आएगा। इस जगह पे आपको कस्टमर का आपको लाइव फोटो लेना है, तो ध्यान रहे व्हाइट बैकग्राउंड में लाइव फोटो लेगा। फोटो के ऊपर टैप करना, राइट और लेफ्ट फेस को करना और यहाँ पर स्ट्रेट कर देना, तो फोटो यहाँ पर क्लिक हो जाएगा। फोटो सही नहीं आता तो रीटेक करना, फोटो अगर सही आता है तो डन करना, फोटो को यहाँ पर सेव कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट पीओआई का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस जगह पर टैप करना। यहाँ पर आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेना, आधार यूआईडी कार्ड को, अगर आधार कार्ड अपलोड करना चाहते हो। अगर कोई और डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हो वो सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर पीओआई फ्रंट के ऊपर टैप करके यहाँ पर फोटो को क्लिक करना और राइट से लेफ्ट की और यहाँ पर सभी तरह से दायां बायां करके अच्छे तरीके से इसे क्रॉप कर लेना और फोटो को यहाँ पर सेव कर देना, सही तरीके से डन करके अपलोड कर देना डॉक्यूमेंट का फ्रंट साइड का फ़ोटो। अगर फ़ोटो सही नहीं आता तो दोबारा से आप फ़ोटो क्लिक कर लेना, रीटेक। जैसे आपने फ्रंट साइड का फ़ोटो अपलोड किया था ठीक उसी तरीके से पीओआई बैक साइड के ऊपर टैप करना और यहाँ पर बैक साइड का फ़ोटो ले लेना डॉक्यूमेंट का और इसे भी क्रॉप करके सब तरीके से अच्छे तरीके से और इसे भी डन करके इसे अपलोड कर देना। तो फ्रंट और बैक साइड का फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस के ऊपर टैप करना और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है सेम एड्रेस प्रूफ और यहाँ पर नीचे नेक्स्ट कर देना, बॉक्स पे टिक करके नेक्स्ट कर देना। जैसे ही आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेस लेगा और आपके सामने एक अगला पेज ओपन होकर आएगा। इस जगह पे प्रोसीड करना।
यहाँ पर आपके सामने फिर से एक अगला पेज ओपन होकर आएगा। इस जगह पे कुछ कुछ डिटेल ऑटोमेटिक फिल होकर आ जाएगा। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद नीचे मांगा जाएगा कस्टमर का फर्स्ट नेम, तो फर्स्ट नेम डालना, उसके बाद लास्ट नेम डालना और यहाँ पर नीचे फादर नेम मांगा जाएगा तो फादर का फुल नेम डाल देना सही तरीके से। उसके बाद नीचे आपको जेंडर के ऊपर टैप करना है, सेलेक्ट कर लेना है मेल है कि फीमेल है कस्टमर। और यहाँ पर नीचे एरिया का पिन कोड मांगा जाएगा तो एरिया का पिन कोड डालना इस जगह पे। उसके बाद नीचे आपको मांगा जाएगा परमानेंट लोकल एड्रेस, तो नीचे परमानेंट लोकल एड्रेस आप लैंडमार्क के साथ यहाँ पर डालोगे सही तरीके से। उसके बाद नीचे आपको प्रोफेशन के ऊपर टैप करना है, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है स्टूडेंट है कस्टमर या फिर जो भी है आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। मैं स्टूडेंट को सेलेक्ट कर लिया हूँ। यहाँ पर पर्सनल एड्रेस के ऊपर यहाँ पर टिक मार्क करना, सेम लोकल एड्रेस के ऊपर टिक मार्क करने के बाद पेज को ऊपर के स्क्रॉल करना, ऑटोमेटिक सारा एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। जो आपने ऊपर एड्रेस डाला था सेम एड्रेस यहाँ पर नीचे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। तो आप पेज को ऊपर की स्क्रॉल डाउन करके आप करके यहाँ पर देख लेना, पूरा एड्रेस सही तरीके से मैच कर लेना जो डॉक्यूमेंट में है आधार कार्ड में। और उसके बाद यहाँ पर पीओआई नंबर मांगा जाएगा, तो आधार कार्ड का जो नंबर है वो यहाँ पर डालना, जो डॉक्यूमेंट नंबर होगा वो सही तरीके से आप इस जगह पर डाल देना। उसके बाद नीचे आपको कैटेगरी का ऑप्शन शो करेगा, तो कैटेगरी वाला ऑप्शन पर टैप करना है। यहाँ पर रूरल है या अर्बन एरिया का कस्टमर है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। मैं रूरल एरिया को सिलेक्ट किया हूँ। कनेक्शन पे वन डालना और नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करते ही आपके सामने जो अल्टरनेट नंबर आपने जिस ऑपरेटर का दिया है वो यहाँ पर आ जाएगा, तो वो सेलेक्ट कर लेना, वन डालना। उसके बाद नीचे आपको डन का ऑप्शन शो करेगा, तो डन वाले ऑप्शन पर टैप करना, नेक्स्ट करना। नेक्स्ट करते ही यहाँ पर आपका जो है वैलिडेट लेगा डॉक्यूमेंट। उसके बाद आपका यहाँ पर कुछ इस प्रकार से सक्सेसफुली का मैसेज एक रिसीव होगा। यहाँ पर नीचे कंटिन्यू करना, कंटिन्यू करते ही आपका अल्टरनेट नंबर पे एक ओटीपी सेंड होगा जो सिक्स डिजिट का ओटीपी होगा, तो इंटर कस्टमर ओटीपी वाला ऑप्शन पर टैप करना। अगर ओटीपी नहीं आता है तो रिसेंड ओटीपी वाला ऑप्शन पर टैप करके अल्टरनेट नंबर पे फिर से ओटीपी को सेंड कर देना। सक्सेसफुली यहाँ पर ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी आएगा तो आप यहाँ पे इंटर कर देना ओटीपी सिक्स डिजिट का, जो सिक्स डिजिट का कस्टमर के नंबर पे ओटीपी किया है। ओटीपी सही तरीके से डालने के बाद नेक्स्ट करना, नेक्स्ट के ऊपर टैप कर देना। नेक्स्ट के ऊपर जैसे ही आप टैप करोगे थोड़ा सा प्रोसेस लगेगा, अगला पेज आपके सामने ओपन होकर आएगा। इस जगह पे रिटेलर है या एजेंट है तो उनका लाइव फोटो लगेगा, तो फोटो वाला ऑप्शन पे टैप करना, कैमरा आइकन खुल जाएगा और यहाँ पर फोटो राइट लेफ्ट फेस को स्ट्रेट करके यहाँ पर फोटो को ले लेना व्हाइट बैकग्राउंड में। फोटो सही तरीके से लेने के बाद यहाँ पर फोटो आपका अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपका जो एजेंट या रिटेलर है उनके नंबर पे ओटीपी जाएगा, तो अगर उसी फ़ोन सिम पड़ा हुआ है तो ओटीपी ऑटोमेटिक ले लेगा, अगर नहीं है दूसरे फ़ोन पे पड़ा हुआ है तो यहाँ पर आपको ओटीपी इंटर करने को कहा जाएगा, तो इंटर करना ओटीपी। तो यहाँ पर मैं ओटीपी को इंटर कर देता हूँ, आप भी इंटर कर दोगे ओटीपी। अगर नहीं आता है बाय the way तो रिसेंड ओटीपी करना, तो दोबारा से ओटीपी चला जाएगा जनरेट होकर। तो यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है, तो चलिए यहाँ पर मैं डाल देता हूँ ओटीपी को सही तरीके से, जो सिक्स डिजिट का ओटीपी आया है आप भी यहाँ पर डाल दोगे ओटीपी को सही तरीके से। डालने के बाद नेक्स्ट करना, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपके सामने डिटेल आएगा।
जो फॉर्म का है वो डिटेल आप यहाँ पे देख लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबमिट का ऑप्शन, तो सीधा सिंपली सबमिट वाला ऑप्शन पे एक बार टैप कर देना। जैसे ही आप सबमिट वाला ऑप्शन पे टैप करोगे थोड़ा सा प्रोसेस लेगा और यहाँ पर आपका कैप जो है वो अपलोड हो जाएगा सक्सेसफुली। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर कैप नंबर, मोबाइल नंबर आ जाएगा। ये सारा कुछ यहाँ पर आपको डिटेल शो कर जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि कैसे आप BSNL का नया सिम कार्ड चालू कर सकते हो BSNL का संचार आधार ऐप को यूज करके। वीडियो आपको कैसा लगा आप नीचे comment करके बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में फिर मिलता है किसी नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और जय हिंद।